हेलो दोस्तों, TELECOM GURU यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज का जो ये हमारा वीडियो है ये NEC सिस्टम से लेकर रिलेटेड है, जिसमें कि हम NEC के की फ़ोन जो कि 12 की की फ़ोन होता है और 24 की की फ़ोन होता है, उसको हम कैसे आ, उसमें जो DSS होता है, डायरेक्ट स्टेशन सिलेक्शन कीज़ होती हैं, जो DSS बटन्स होते हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं, ये जैसे इसमें 24 बटन्स हैं या 12 बटन्स का भी की फ़ोन आता है, तो उसमें हम कैसे प्रोग्राम करते हैं। जब बाई डिफ़ॉल्ट कोई भी सिस्टम हम लेते हैं तो सबसे पहले वो जो कीज़ होती हैं वो ट्रंक के लिए डिफाइंड होती हैं, यानी this first key is will be the trunk number zero zero one, zero zero two, zero zero three like this. तो ये 12 कीज़ आपकी डिफाइंड होती हैं और ये जो अदर 12 कीज़ हैं ये अनडिफाइंड होती हैं। तो that means कि कैसे हमें नॉर्मली क्या होता है कि कस्टमर की रिक्वायरमेंट या किसी की भी रिक्वायरमेंट होती है कि भाई कि अगर सपोज़ उनके पास तीन लाइंस हैं तो वो अदर कीज़ को चाहते हैं कि भाई वो एक्सटेंशंस के लिए डिफाइंड हो जाएँ, जिससे कि उनको एक्सटेंशन का स्टेटस मिलता रहे। तो कैसे हम इस की को एक्सटेंशन बनाते हैं, कैसे हम एक्सटेंशन या हम उसमें कोई डायरेक्ट कोई नंबर स्टोर करना चाहते हैं कि भी जिस बटन को प्रेस करते ही डायरेक्ट नंबर आउटसाइड का डायल हो जाए, या कोई हम फीचर के लिए एक्टिवेट करना चाहते हैं तो हम कैसे करेंगे। इसके लिए सबसे फ़ोन से प्रोसेस क्या है वो हम मैं आपको बताता हूँ। तो इसमें देखिए, सबसे पहले हम स्पीकर जैसे, जैसे अब यहाँ पर देखेंगे तो स्पीकर हमने ऑन किया तो ये फर्स्ट की इज़ डिस्प्ले पर देखेंगे line number zero zero one, second key is line number zero zero two, third key is line number zero zero three. Suppose हमारे पास दो लाइन्स हैं तो हम लाइन नंबर थ्री की जो ये की है इसको हम कन्वर्ट करना चाहते हैं एक्सटेंशन में। सपोज इसको हम एक्सटेंशन बनाना चाहते हैं 202, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले स्पीकर ऑन करेंगे, उसके बाद 852, उसके बाद वो हम की प्रेस करेंगे जिसमें भी हमें बनाना है, और सपोज़ हमें इसको 202 बनाना है तो यहाँ पर ए, सबसे पहले हम इसको क्लियर कर देंगे। तीन बार जीरो प्रेस करेंगे तो ये तीन बार जीरो प्रेस करते ही not define आ गया, that means कि वो की क्लियर हो गई। इसके बाद हम स्पीकर ऑफ करेंगे और इसके बाद हम की बनाएंगे, कोड है eight five one and then the key, और इस की को हमें 202 सपोज बनाना है तो हम सबसे पहले zero one is the extension के लिए कोड होता है 01। अब यहाँ पर DSS लिखा हुआ आ गया। अब इसको हमें 202 बनाना है तो हम यहाँ पे 202 प्रेस करेंगे और उसके बाद होल्ड का बटन प्रेस करेंगे स्टोर करने के लिए। ये बीप की आवाज़ आ गई, that means store हो गया और स्पीकर ऑफ कर देंगे। अब हम देखेंगे कि लाइन जो है ये थर्ड की है, ये हमारी एक्सटेंशन 202 बनी है या नहीं बनी है। देखिए अब ये इसमें कॉल एक्सटेंशन नंबर 202 यानी कॉल उस पर जानी शुरू हो गई, तो ये हमारी की एक्सटेंशन 202 बन गई है। अब सपोज़ इसी की को हमें एक्सटेंशन की की जगह हमें आउटसाइड नंबर के लिए इसकी की बनानी है, तो हम कैसे बनाएंगे, तो हम इसमें ऑफ करेंगे और इसके बाद सबसे पहले हम फिर स्पीकर ऑन करेंगे और 851, देन हम उस की को प्रेस करेंगे जो इसमें आ रहा है, जो ऑलरेडी DSS शो कर रहा है। उसके बाद हम 01 प्रेस करेंगे, 01 is for the DSS, DSS और जो जो आपको बाहर नंबर के लिए भी ज़रूरत होता है। और सपोज़ आपका लाइन एक्सेस कोड 9 है तो आप यहाँ पे 9 प्रेस करेंगे। उसके बाद आप मोबाइल नंबर प्रेस करेंगे, जो मोबाइल नंबर आप स्टोर करना चाहते हैं।
ये हमने मोबाइल नंबर सपोज कर दिया। उसके बाद आप होल्ड का बटन प्रेस करेंगे और ये बीप की आवाज़ आ गई, दैट मीन्स नंबर स्टोर हो गया। अब हम इसको जैसे ही स्पीकर ऑन करके हम इसे डायल करेंगे, देखिए डिस्प्ले पे लाइन नंबर वन और वो जो आपका डीएसएस नंबर उसमें शो हो जाएगा अगर आपने लाइन उसमें कनेक्ट की हुई है तो। और अब हम इसकी को जैसे सपोज़ अगर आपको वापस लाइन नंबर थ्री में कन्वर्ट करना है तो कैसे कन्वर्ट करेंगे, तो इसके लिए सबसे पहले वही सेम प्रोसेस कि आपको स्पीकर ऑन करना पड़ेगा और एट फाइव टू पहले आपको क्लियर करना पड़ेगा उस बटन को। तो ये हमने बटन प्रेस किया तो वो उसमें देखिए शो हो रहा है डीएसएस, यानी आपका नंबर से स्टोर्ड है। यहाँ पर आपको उसको क्लियर करेंगे तीन बार जीरो प्रेस करके, ये नॉट डिफाइंड आ गया, आपका ऑफ हो गया। अब इसके बाद स्पीकर ऑफ करेंगे, फिर दोबारा आप स्पीकर ऑन करेंगे, फिर eight five two and then उस की को प्रेस करेंगे जिसमें आपको बनाना है, और उसके बाद star zero one is for the trunk, star zero one हम प्रेस करेंगे, ये ट्रंक की आ गया। अब सपोज हमें जीरो जीरो थ्री, लेकिन वो पहले से डिफाइंड नहीं होनी चाहिए, अगर किसी बटन पे है तो आपको पहले उस बटन को क्लियर करना पड़ेगा। ये जीरो जीरो थ्री किया, बीप की आवाज़ आ गई, दैट मीन्स स्टोर हो गया और स्पीकर हमने ऑफ कर दिया। तो अब हम इसको देखेंगे कि देखिए ये लाइन नंबर थ्री डिफाइंड हो गया, दैट मीन्स कि अगेन वो सेम उसी पोजीशन पे आ गया जिस पोजीशन से हमने शुरू किया था। तो किसी भी की को आप एक्सटेंशन की बना सकते हैं, किसी भी की को आप ट्रंक की बना सकते हैं, किसी भी की को आप एक्सटर्नल नंबर को स्टोर करने के लिए की बना सकते हैं, या किसी भी फीचर को एक्सेस करने के लिए बना सकते हैं। फीचर एक्सेस करने के लिए ज़रूरी है कि आपको फीचर एक्सेस कोड पता होना चाहिए, तभी आप उसको फीचर एक्सेस के लिए बना सकते हैं। इस तरीके से आप किसी भी फ़ोन को, चाहे वो ट्वेल्व की का है या ट्वेंटी फोर की का है, आप उसको प्रोग्राम कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा and press the bell icon. Thank you.